तो वारणसी से लखनाओं की लडाई में पूरवांचल की ये जंग आप देख रहे हैं तो आईए आपको ज़रा बता दें कि ये सिर्फ प्रदानमंत्री नरेंद्र मोदी और योगी की बात नहीं है पूरी की पूरी बीजेपी टीम आफ मिनिस्टर्स सब पूरवांचल में जो किला है उसमें कहीं अखिलेश यादव ओपी राजबर के साथ मिलकर सेंद ना मार दें और इसलिए चाहे प्रदानमंत्री नरेंद्र मोदी और योगी की जोड़ी हो उससे आगे बढ़कर ग्रे मंत्री अमित शाह पूरवांचल की 140 सीटों पर वो अपना फोकस रख रह है वहाँ पर वो एक एक जगा पर पहुचने की कोशिस कर रहा है इसी में अमूल प्लान समेत कई उजनाओं का उधट पिछले दो महीने में पियम मोर्दी लगा था पुरवांचल का दौरा कर रहें और उत्तर प्रदेश के इस इलाके को बड़े प्रजेक्ट की सौकात दे रहें लेकिन सवाल है क्यों हम आप सब कासिवासी लोगन के प्रणाम करत है जिनके सयोग से इस शुबगड़ी आयल हा रदाए गदगद हा मन अहलादित हा आप सब लोगन के बहुत बहुत बढ़ाई हा 2017 में मेरट से पीएम ने बीजेपी के चुनाव प्रचार अभ्यान का अगास गिया था लेकिन इस बार के चुनाव में मोदी की चुनावी रैलियों का अगास कुशी नगर से हुआ सवाल है क्यों, क्यों पीम ने बीजेपी के इलेक्शन केंपेंड की कमार अपने हाथ में थामली है जानकार मान रहे हैं कि पश्चिमी उत्तरपदेश में नुकसान की आशंका को देखते हुए बीजेपी ने अपना सारा फोकस पुर्वानचल पलगा दिया है ताकि पश्चिम में होने वाले संभावित नुकसान की भरपाई की जाए सके है 2017 के विदानसवा चुनाव में बीजेपी को पुर्वानचल की 156 सीटों में से 106 सीटे मिली थी बड़ी बात यह है कि चाहे पीम नरिंद बोधी हो, मुख्यमंतरी योगी आदितनाथ हो या फिर अखलेश यादव तीनों निताओं का सीधर संभन यहां से है इसलिए पुर्वानचल की जंग चुनावी हारजीत से कहीं आगे साख की लड़ाई का केंदर भी बन चुकी है लेकिन इस बार अखलेश की पुर्वानचल में सक्रिटा को देखते हुए बीजेपी एक्शन में आ गई इसके अलावा जिस तरह से अखलेश ने पुर्वानचल के लिए सोशल इंजिरिंग की है उसे भी बीजेपी नजर अंदाज नहीं कर सकती पिछले विदंसवा चुनाम में ओम प्रकाश राजबर की पार्टी सुहेल दे भारती समाज पार्टी भाजपा के साथ थी लेकिन इस चुनाम में वो अखलेश की साइकल पर सवार है समाजवादी पार्टी राजबर के अलावा भारती समाज पार्टी महंदर कृष्णा पटेल के अपना दर और जन्वादी पार्टी सोशलिस के साथ गड़वन्दन कर पुर्वांचल में खुद को मजबूत कर रही है यानि पश्चमी यूपी में अख्लेश मजबूत दिख रहे हैं तो पुर्वांचल में भी वो अच्छी पैट बनाते दिखते हैं अभी तक जो उद्गाटन हुए है ये शिलानेस का शिलानेस हुआ है उद्गाटन का उद्गाटन हुआ है इसलिए समाजवादी पार्टी ने का है कि ये सरकार ऐसी है जो नाम बदलने वाली है रंग बदलने वाली है और फीता लखनव से दिल्ली से कैंची और उद्गाटन होड़ा लगाता है समाजवादी पार्टी से मिल रही इसी चिनौती को देखते हुए बीजेपी ने अपनी रंणीती को नए सिरे से गढ़ना शुरू कर दिया है और अमिशा ने भी मूर्चा समालिया है शुक्रवार से अमिशा प्रियागराद से अपना मिशन यूपी शुरू कर चुके हैं जो चार जन्वरी तक चलेगा इस दोरान अमिशा 21 सभा है और तीन रोडशो करेंगी अमिशा 140 विधानसवाग शेतर को कवर करेंगे सबसे ज़्यादा फोकस OBC बहुल और सुरक्षित विधानसवाग सीटों पर होगा शाह के दोरे का प्लैन सूबे के जातिकत समी करणों को ध्यान में रखकर बनाए गया है जिसमें OBC बहुल सीट को खास तवज्यो दी गई है ताकि अकलेश की चुनोती से बैतर धंग से निप्टर जा सके आज तक मेरो झाल